बंदे मातरम बंदे मातरम सुजला सुपला मातरम बंदे मातरम नमस्कार वीवर्स स्वागत है आप सब कहीं चक्षू व्लोग्स पर मैं हूँ एमार भाटिया आज का ये व्लोग दो बहुत ही खूबसूरत गाउं भाला और टिपरी का है जिनके किसानों ने भी कुछ बात की है और मातरी शक्ती ने भी उसमें कुछ पुराने जमाने के कल्चर के बारे में बताया है और यहां के किसानों की घर देखकर और उनका कल्चर देखकर उनकी खेत और उनकी फसल देखकर उनकी महनत का अंदासा लगाया जा सकता है भाला और टिपरी गाउं के किसान बहुत इमानदार और महंती हैं आईए आप भी देखिए आज का ये बहुत ही खूबसूर्थ व्लोग I love my bhala नमस्कार सर, सर क्या नाम आपका? पुन्नुराम सर, सर अपने इस गाउं के बारे में कुछ बताएं सर नमस्कार सर, सर, मारा गाउं का नाम भाला है, या के लोग केती बारी करते हैं, कुछ इंपलोजमेंट भी है थैंकिए सर, बात करने के लिए थैंकिए सर अब परवाण जमान ने करेकाति है किना? करने भी जमान में, भी सब्सक्राव सर करेका परेकाशुन के सब्सक्राइपकाईया मिशती तुर के करेकाति है किया दूने टतना ने भी फी और डाद को और गना आर ने बहुआने बने नेई जो बढ़ doe आर बाद आई पोरी पांता को आो किन Mir Manufacturing माने जू ना इसा प्राय आ शाकर Jan pagan talks बांग दुमारी और कोई प्रेस्मावाले कोई बत्ती खराब हुए रसोल्नी तान फोई किसना तू तूसा थे आप पैनी शियो अब अंधर मात एक गुर्दे शानी के अब कसे रून शारूर चराने अब इजे खार शाग पाना थे अत्रूर का फाना काड़ी पाने अंटी का अब बांग छेला का फाने शिर यह झिए खारी खावर शाग तूसा किसना पहए खावरा अब अब शाने का खावरा जो अब डिया कोई शाग अब आप पिछे पीसे धावरा अब पिश्च फीसे पाने शाग दी शाग लंगृ पचाण बट्टू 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 तो पर्दा ने बात रहें पर नंदे दी दा ना निए अन मस्थी आनो बज़ा अरंग खाना सब गिज खाना ताहर मानो यहां तो प्रूज पैसंगे निए अब दे आवे दीपूरा खाना पीना दा गाई इसका निए दूरे बुछ गया है प्राप गया हो बरी तुसे रबे है बाद खाल जबाने थी ताहर में रखाना तो पर ना ने तो पर ने पाई पाई लाने अ हर चंबाई चेड़ी बेचने लखडी बेचनी चंबाई तो पर चले देरे रसुच गोर तो लेना तो तो ते आई पोट और रहा है निक्के जो से शाग बज़र ओजीना जे ना ब कघ ख़चे मैं अढ़े का ब्रौ का एतिघी के टे तो तो खाक जड़े है भ्चे कंगरे ले मुझा खागए भ्चार कंदे दीद हो फिर अब बज़रो ऑचे ना आ आ घरी ऑड़ी जोना ने फलके बंद है इघा आ ना जे पसलत भड़ाई ना एकश लिगा माना जे अठर भाला गाउं का एक पार्मपरिक देवदार के लकडी से बना हुआ घर ये अपनी संस्कृती से अपनी जमीन से जुड़ा हुआ गाउं भाला भाला गाउं के किसान जो हैं वो अपने घर के काम को कर रहे हैं बहुत ही महंती लोग भाला के तर्फ देव भूमी हिमाचल और शिव भूमी चंबा के हर एक गाउं के लोग तो ऐसे हैं कि जिनकी महनत उनके खेतों में जो है वो दिखाई देती है और जो फसलें वो उगाते हैं और उन फसलों को देखकर भी इस बात का आसानी से अंदाजा लगाया जा सकता है कि हमारे गाउं के किसान जो हैं वो कितने महनती हैं जैसा कि पुनूराम जी ने बताया कि भाड़ा गाउं जो है वो किसानों का गाउं है और ज्यादातर लोग जो हैं वो किसान हैं उनकी ये बात धरातल के उपर भी सत्य प्रतीत होती है जब हम भाड़ा गाउं के लोगों भाडा गाउं के एक किसान ने देशी मुर्गे वा मुर्गियां पाल रखी है ये जहां उनकी आय का सादन है वहाँ ये आजीव का भी है और आतम निर्भर होने का एक स्रोत भी है भाडा गाउं के ज्यादर किसान जो है वो अपने नए मकान जो है वो बना रहे हैं ये भी उनकी महनत को दुर्शाता है भाडा के एक महनती किसान ने अपने खेत में आलू की फसल उगा रखी है भाडा गाउं के एक किसान ने बे मौस्मी सबजियां उगाने के लिए अपने खेत में पॉली हाउस लगा रखा है सुरमे वादी और देवदारों के बीच में बसा हुआ भाडा गाउं कुदर्ती खूबसूर्ती का एक बहुत ही सुन्दर उदारन है यहां के लोग और यहां के किसान बहुत इमानदार और महनती हैं गाउं की गलियों में गुसना भी खत्रे से खाली नहीं हो सकता है यह जो कुद्टे होते हैं अगर आपका दिल साफ नहीं है तो यह आपको चीर फार भी सकते हैं भाडा गाउं के मद्धे में देवदार की लकड़ी से निर्मित एक प्राचेन घर आंगन बाडी केंदर भाडा कारयाले ग्राम पंचाइद ग्वाड जो की भाडा में स्थित है जहां भाडा गाउं के किसान महनती और इमानदार हैं वहीं इनके भवन जो हैं उन में से कुछ ऐसे हैं जो प्राचेन शैली के हैं और देखने पर अपनी और आकर्शित करते हैं भाडा गाउं के आखरी छोर के ये घर जो किसान उंचे पहाड के और उंचे पहाड का ये कल्चर महनती और इमानदार लोग भाडा के और ये पारंपरिक देवदार की लकड़ी से निर्मित पुराने घर जो की अपनी परंपरा को दुर्शाते हैं और वहीं जो किसान हैं वो महनती तो हैं वो इनके काम को देखकर भी पता चलता है भाला गाओं का ये आखरी छोर और ये आखरी दुकान इस खुबसूर्थ गाओं की सुरम्य वादी के बीच में वसा हुआ भाला गाओं और बहुत ही महनती और बहुत ही मिलन सार लोग भाला के ये भाला का मिडल स्कूल प्राइमरी स्कूल भाला भाला गाओं के साथ ही एक और खुबसूर्थ गाओं है जिसका नाम है टिप्री इसकी भी कुछ तस्वीरे मैं आपको दिखाता हूँ टिप्री गाओं भी अपनी संस्कूल से जुड़ा हुआ गाओं है एक किसान की जो है वो गौड है यहां और एक किरड में जो है वो पत्ते जो हैं वो इन्होंने वन से लाकर यहां पर रखे हैं जब गौओं के नीचे की जो जगा है गौड की वो गीली हो जाती है तो उसक परमपरिक अपनी संस्कूल से जुड़ा हुआ गाओं है अपनी परमपरा से जुड़े हुए गाओं के लोग और सामने पर्वत शिंखला और खुली हुई हरी भरी वादी यही तो खूबसूर्ती है हमारे गाओं की टिप्री गाओं के एक किसान ने यहां अपने पश्रूं के लिए जो है चारा स्टोर करके रखा हुआ है टिप्री गाओं के एक किसान ने मदु मखियां जो हैं वो पाल रखी है टिप्री गाओं के एक किसान ने अपने खेत में फ्रास्पीन के फसल जो है वो बीज रखी है और यह काफी अच्छी पैदावार टिप्री गाओं के एक किसान का मौडरन हाउस जहां इस गाओं में पारंपरिक शैली के देवदार निर्मित घर हैं वहीं आधनिक शैली के भी घर हैं यह टिप्री गाओं के किसानों की महनत को दर्शाता है टिप्री गाओं के एक किसान जो हैं वो अपनी बक्रियों को चराने के बाद अपने घर की ओर लाते हुए टिप्री गाओं के किसान बहुत ही महनती बहुत ही इमानदार टिप्री गाओं के लोग अपनी परंपरा से अपनी संस्क्रिती से जुड़े हुए लोग हैं और ये किसान बहुत ही महनती किसान हैं जो कि इनके घरों को देखकर भी महसूस होता है किसान अपने खेतों को जोत कर दोपहर के वकत अपने बैलों को जो हैं अपने घर की तरफ ला रहे हैं महनती लोग टिप्री के टिप्री गाओं के किसान जहां अपने खेतों में काम कर रहे हैं वहां यहां की मात्रिशक्ती भी अपने काम को जो है वो कर रहे हैं और अपने पश्वों के नीचे डालने के लिए वनों से जो पत्ते हैं वो अपने घर की तरफ ला रहे हैं मशकार सर क्या नाम आपका सरन सिंग जी मैंने आपके टिप्री गाउं की कुछ तस्वीरे ली और किसानों से भी बात की और उनके खेत भी देखें यहां का कल्चर जो है अपनी संस्क्रीती से जुड़ा हुआ कल्चर है सर आप भी अपने इस टिप्री गाउं के बारे में कु थीक से पढ़ रहे हैं और यह तो काफी अच्छी बात है कि जो आजकी जिनरेशन है निव जिनरेशन जो है वो अच्छी एडूकेशन जो है उसमें है और वो गाउं की तरक्की के लिए भी बहुत अच्छी बात है सर आपने मेरे हिम्चकशू व्लोग स्के वीवर्स के लि जै नाल देटा ये हमारे भाला में नाल देटा का मंदर है हमारे विजुरुक कहा करते हैं कि ये मंदर काफी साल पुराना है इस मंदर की बहुत मान्यता है किनल है कि ये जो बहुत में नागराजा का मंदर है हमें इस ना नागराजा के दिख रही है जो हमारे समक्ष मूर्थी दिख रही है यह मुख्य मूर्थी है और यह माना जाता है कि हजारों वर्ष पुरानी है इस मंदर में काफी ज़्यादा दूर दूर से श्रधालों गयराते हैं जो उनकी मन्यते बगारा होती है अगर जब पूरी हो जाती है तो अगर ज़ाते है चड़ाते हैं चंबाते हैं नाग देता है कि इस मंदर में जग और जातर होती है यह जो है हमारे दादा जी है जब इनकी मृत्ति हुई तो हमारी परिवार में एक स्वपनवग्यरा पड़ा था तो उन्होंने बॉला था कि मैं मुझे नाग राजा जी के साथ वहां पर बैठना चाहता हूं तो हमने एक शिला बनाके उनको नाग देवता के साथ बिठा दिय आज के व्लोग में इतने ही वीडियो पसांद आई हो तो लाइक कमेंट वर शेयर कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें फिर मिलेंगे किसी नए व्लोग में तब तक के लिए जैहिंद जैहिमाचल